Hello everyone and welcome back to my channel Brainy Techs and Ideas. आज के इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करने वाले हैं Amazon Affiliate Marketing and YouTube की। अगर आप भी YouTube के through Amazon Affiliate Marketing start करने की सोच रहे हैं या ऑलरेडी कर चुके हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी informational and value adding video होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप YouTube पर Amazon Affiliate Marketing कर सकते हैं, किस तरह से अपने YouTube चैनल के लिए प्रोडक्ट वीडियोस बना सकते हैं, किस टाइप के एंगेजिंग वीडियोस बना सकते हैं और Amazon affiliate links किस तरह से और कहाँ अपने चैनल पर शेयर कर सकते हैं, क्या सही तरीका है Amazon affiliate links को शेयर करने का। सो, ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, so don't skip this video. और हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ी लंबी हो तो हम इन वीडियोस को पार्ट्स में करेंगे, इसलिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe to my channel and hit the notification bell icon ताकि आपको आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना करें। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हम YouTube पर Amazon Affiliate Marketing कर सकते हैं। Amazon Affiliate Marketing करने के लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट यह है कि आपको Amazon Associates पर अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा ताकि आप Amazon के अफिलिएट प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकें। ये अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही ईजी है और इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, तो आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं और बहुत ईजिली अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगी ताकि आपको उस वीडियो को ढूंढने में कोई भी परेशानी ना हो। इसी के साथ साथ आपको YouTube पर भी अपना चैनल क्रिएट करना होगा। अगर ऑलरेडी YouTube पर आपका चैनल बना हुआ है तो वेल एंड गुड, उसी पर आप Amazon Affiliate Marketing start कर सकते हैं। बट अगर नहीं बना हुआ है तो YouTube पर ही आपको चैनल कैसे क्रिएट करना है उसके बहुत सारे वीडियोस या ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे जिन्हें देखकर आप इजीली अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं। आप चाहें तो Amazon Affiliate Marketing पर डेडिकेटेड चैनल बना सकते हैं या फिर आपकी पसंद का कोई भी चैनल बना सकते हैं और फिर उसके ऊपर Amazon Affiliate Marketing start कर सकते हैं। तो ये दोनों स्टेप्स तो आप बहुत इजीली कंप्लीट कर लेंगे। Amazon Associates का अकाउंट भी बन जाएगा, YouTube चैनल भी बन जाएगा। अब जो मेन बात आती है वो है कि आप product videos कहाँ से लाएंगे, क्योंकि अगर आपको Amazon Affiliate Marketing करनी है तो उसके लिए आपको product videos होने चाहिए आपके पास, जिन प्रोडक्ट्स को आप प्रमोट करना चाहते हैं, तभी तो आप उनके एफिलिएट लिंक्स को शेयर कर सकेंगे और उनसे कोई परचेज होती है तो आपको कमीशन जनरेट होगा। अगर आप Amazon Affiliate Marketing में बिगिनर हैं और स्पेसिफिकली YouTube के थ्रू आप Amazon Affiliate Marketing करना चाहते हैं तो एज अ बिगिनर ये आपके लिए पॉसिबल नहीं है कि आप रोज़ आ, किसी प्रोडक्ट को खरीदें और उसके वीडियोस बनाएं और फिर उसे YouTube पर प्रमोट करें। पर YouTube चैनल चलाने के लिए आपको रोज़ product videos की ज़रूरत होगी। इवन जो एस्टेब्लिश यूट्यूबर्स होते हैं वो भी कभी प्रोडक्ट्स खरीद कर वीडियोज़ नहीं बनाते हैं और रोज़ बनाना तो ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो इसलिए हमें ऐसे मेथड्स चाहिए जिनसे हम ये प्रोडक्ट वीडियोज़ बना सकें। अगर बनाते नहीं है तो कहीं से डाउनलोड कर सकें। तो यहाँ जो मेन चीज़ है आज की वीडियो में वो ये है कि मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप product videos कैसे बना सकते हैं। अगर खुद नहीं बनाते हैं तो किस तरह से कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, उनमें क्या चेंजेस कर सकते हैं ताकि Copyright क्लेम ना आए। तो यही मेथड्स हम आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। मेथड नंबर टू और थ्री तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो ये वीडियो पूरी देखना अगर आप सब कुछ जानना चाहते हो तो। तो ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए ही नहीं है जो Amazon के थ्रू Affiliate Marketing करना चाहते हैं, किसी और प्लेटफॉर्म के थ्रू भी आप Affiliate Marketing करना चाहते हैं तो भी ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। So don't skip the video, watch it completely. बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाली हूँ।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट मेथड के साथ। फर्स्ट मेथड है shoot videos yourself.
No no no, यहाँ ये सोचने की जरूरत नहीं है कि आपको प्रोडक्ट वीडियोस बनाने के लिए प्रोडक्ट्स को खरीदने की जरूरत है। इनफैक्ट
ये सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल मेथड है। इसमें आपको निश स्पेसिफिक होने की भी ज़रूरत नहीं है या फिर कोई कैटेगरी चूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपका ऑलरेडी कोई YouTube चैनल है और, और आप कुकिंग से रिलेटेड कोई वीडियोस बनाते हैं या फिर आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड कोई वीडियोस बनाते हैं या फिर आप व्लॉगिंग करते हैं या फिर एजुकेशनल वीडियोस बनाते हैं, जैसा कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं यहाँ पर, तो आप इन वीडियोस में जो भी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं उन, उनके Amazon affiliate links आप डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने कुछ Amazon affiliate links प्रोवाइड कर रखे हैं अपने डिस्क्रिप्शन में, जिसको मैंने इन वीडियोज़ में यूज़ किया था। और अगर ये वीडियोज़ देख के किसी को पसंद आता है और वो डिस्क्रिप्शन पढ़ता है और इन लिंक्स पर क्लिक करता है तो हमारी Amazon affiliate सेल्स जनरेट हो सकती हैं और अगर कोई सेल जनरेट होती है तो कमीशन हमें मिल जाता है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये छोटा सा माइक है, पोर्टेबल है और फ्लेक्सिबल भी है और फ़ायदी भी है, बहुत ज़्यादा महंगा माइक नहीं है ये। तो मैं इस माइक को यूज़ करती हूँ और आपकी साउंड भी आप सुन सकते हैं इसकी काफ़ी अच्छी है। सबसे अच्छी बात यह है कि सिंपल USB पोर्ट से ये आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो जाता है and it's ready to use. कोई एडिशनल बैटरीज की इसमें ज़रूरत नहीं है, तो मुझे ये बहुत अच्छा और हैंडी माइक लगता है, तो मैं इसे यूज़ करना पसंद करती हूँ। अगर आपको भी ये माइक पसंद आया हो तो इसका Amazon बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इसे खरीद सकते हैं। इससे आपकी कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं लगेगी, बट मुझे छोटा सा कमीशन मिल जाएगा। तो यहाँ आपने देखा कि एग्जिस्टिंग वीडियो में मैंने जो माइक यूज़ किया था उसके बारे में मैंने आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया। अगर आपको पसंद आता है तो आप वो माइक खरीदेंगे और इससे मेरी Amazon Affiliate Marketing होगी। इसी तरह से अगर आपका भी एग्जिस्टिंग चैनल है, आप इसी तरह एग्जिस्टिंग चैनल पे आप जो वीडियोस बनाते हैं उसमें कोई चीज़ यूज़ करते हैं तो उनके अफिलिएट लिंक्स आप डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं। चाहें तो उनके बारे में थोड़ा सा डिस्क्राइब कर सकते हैं या ना भी करें तो भी अफिलिएट लिंक्स आप डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। अगर उनसे कोई परचेज करता है उन लिंक्स के थ्रू उन प्रोडक्ट्स को, तो उससे आपकी Amazon Affiliate Marketing होगी, सेल जनरेट होगी और आपको भी कमीशन मिलेगा। तो ये था एक तरीका अगर आपका एग्जिस्टिंग YouTube चैनल है। अगर आपका एग्जिस्टिंग YouTube चैनल नहीं भी है तो किस तरह से आप वीडियोस बना सकते हैं उसके बारे में हम आगे बात करते हैं। अगर आपका ऑलरेडी कोई YouTube चैनल नहीं है तो इस तरह से एक YouTube चैनल क्रिएट कर लीजिए जिस पे आप डेडिकेटेडली Amazon Affiliate Marketing करेंगे। इसमें भी आपको कोई निश स्पेसिफिक या कोई कैटेगरी सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप करते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं करते हैं तो कोई भी ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे मैंने जितने भी प्रोडक्ट वीडियोस डाली हैं इनमें से कोई भी प्रोडक्ट मैंने स्पेशली इस Amazon Affiliate Marketing के लिए नहीं खरीदा है। यहाँ पे रोज़मर्रा की लाइफ में जो भी मैं प्रोडक्ट खरीदती हूँ, चाहे वो क्लीनिंग से रिलेटेड हो, होम डेकोर से रिलेटेड हो, कोई गैजेट हो या फिर मेरी डॉटर के लिए मैंने अगर पेंसिल बॉक्स भी खरीदा है तो मैं सारी चीज़ों की छोटी-छोटी वीडियोज़ बनाकर अपने चैनल पर डाल देती हूँ, इधर अनबॉक्सिंग करते हुए या फिर उनके कुछ फीचर्स एक्सप्लेन करते हुए। तो इस तरह से मैं छोटी-छोटी वीडियोस बनाकर डाल दिया करती हूँ और उनके Amazon Affiliate links को शेयर कर देती हूँ, जिससे कि मेरी Amazon Affiliate Marketing हो सके। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं अपने घर में जो भी चीज़ें आप खरीदते हैं, I am sure कि आप छोटी-मोटी चीज़ें तो खरीदते ही होंगे, तो आप जो भी चीज़ें खरीदते हैं उनके वीडियोस आप शूट करके और इस तरह से आप अपने चैनल पर डाल सकते हैं और अपना Amazon Affiliate Marketing स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये था फर्स्ट मेथड जहाँ पे मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप अपनी वीडियोस को शूट कर सकते हैं खुद से और Amazon Affiliate Marketing स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी एडिशनल खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जस्ट जो आपके प्रोडक्ट्स घर में खरीदते हैं या फिर अपनी एग्जिस्टिंग वीडियोस में यूज़ करते हैं उन्हीं को प्रमोट करना है, उनके ही Amazon Affiliate links को प्रमोट करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। अभी जो नेक्स्ट दो मेथड्स मैं बताने वाली हूँ उसमें आपको you know किसी भी प्रोडक्ट को किसी भी टाइप से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई वीडियोज़ बनाने की ज़रूरत है। हम किसी और की वीडियोज़ हैं जिनको हम यूज़ करने वाले हैं अपनी Amazon Affiliate Marketing के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ। तो जो हमारा मेथड नंबर टू है वो है download videos from YouTube. Yes, आपने सही सुना, you can download videos from YouTube itself. अब ये किया कैसे जाता है वो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ। उसके लिए आपको आ जाना है अपने YouTube पर और यहाँ पे हम सपोज टाइप करते हैं फॉर एग्जांपल, या मैंने टाइप किया है बेस्ट Amazon गैजेट्स। तो यहाँ आप सारी रिकमेंडेशंस भी देख सकते हैं YouTube के थ्रू कि कौन-कौन से टॉपिक्स पर वीडियोस बनाई जाती है। Best Amazon gadgets under 500, best Amazon gadgets under 100। तो ये आइडियाज़ भी आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो मैंने यहाँ टाइप किया है बेस्ट Amazon गैजेट्स। अब मैं एंटर करती हूँ। हमारे पास देखेंगे तो ये कुछ वीडियोस आ गई हैं जो बेस्ट Amazon गैजेट्स की हैं, पर इसमें से हम हर वीडियो को डाउनलोड नहीं कर सकते। यहाँ पे आप देख रहे होंगे फिल्टर्स, फिल्टर्स में हमें जाना है और यहाँ हमें चूज़ करना है क्रिएटिव कॉमन्स। तो यहाँ हम चूज़ कर लेंगे क्रिएटिव कॉमन्स। ये ऐसी वीडियोस हैं जिनको आप बिना टेंशन के यूज़ कर सकते हैं, बिना किसी Copyright क्लेम के डर के। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको ये वाला वीडियो दिखाऊं तो यहाँ आप देख सकते हैं इस तरह से ये इस तरफ का कुछ वीडियो है। यहाँ पे हम देखेंगे तो दूसरा प्रोडक्ट है, यहाँ पे हम देखेंगे तो तीसरा प्रोडक्ट है। ऐसे इन्होंने कुछ वीडियोस कंबाइन करके एक पूरी बड़ी वीडियो बनाई है जिसमें आपको यहाँ पे 15 बेस्ट किचन गैजेट्स के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। YouTube से वीडियोस कैसे डाउनलोड कर सकते हैं ये तो मैं आपको यहाँ नहीं बता सकती, बट बहुत सारे डाउनलोडर्स हैं, YouTube डाउनलोडर्स हैं जिनको आप सर्च कर सकते हैं और उनके थ्रू यहाँ इस वीडियो का लिंक पेस्ट करके और इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को डाउनलोड करने के बाद आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर यहाँ पे कोई लोगो आ रहा है, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ एक लोगो आ रहा है, ओके, और कोई भी किसी कंपनी का नाम आ रहा है, तो आपको उसको थोड़ा सा वीडियो को कट कर देना है, थोड़ी सी कलर ग्रेडिंग कर देनी है, इसमें फिल्टर्स लगा देने हैं और अपना वॉइस ओवर दे देना है, ताकि आपका वीडियो जो है आपका खुद का वीडियो लगे, ऐसा नहीं लगे कि कोई कॉपी किया हुआ वीडियो है। तो इसमें आपको थोड़े से चेंजेस करने हैं, उसके बाद आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं।
जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ये वीडियो छोटी-छोटी वीडियोस का कंपाइलेशन है, तो आप चाहें तो इस वीडियो को डाउनलोड करके इसके डिफरेंट डिफरेंट शॉर्ट्स भी बना सकते हैं। या 15 प्रोडक्ट्स हैं तो 15 प्रोडक्ट के शॉर्ट्स भी बन जाएंगे, और नहीं तो आप इसको एज ए लॉन्ग वीडियो भी यूज़ कर सकते हैं। बट इसमें आपको ज़रूर कुछ चेंजेस करने हैं। कुछ सब्सक्राइबर्स ने कमेंट्स में भी मुझसे ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि क्या हम इस तरह से वीडियोज़ को यूज़ कर सकते हैं, Copyright क्लेम तो नहीं आता। तो क्रिएटिव कॉमन्स के आप वीडियोज़ को यूज़ कर सकते हैं, फिर भी और ज़्यादा सेफ्टी के लिए हम ये करेंगे कि यहाँ पे जितने भी लोगोज हैं या फिर जिस तरह से इन्होंने लिखा हुआ है, वीडियोस को थोड़ा क्रॉप करके एंड then use कीजिए, उसमें थोड़ी you know filters लगा दीजिए, इसमें वॉइस ओवर अपना दे दीजिए ताकि कुछ तो अपना होगा, और फिर आप इन वीडियोस को आराम से यूज़ कर सकते हैं। अ, मुझे नहीं लगता कि फिर यहाँ पे कोई Copyright क्लेम आने की पॉसिबिलिटी है। तो इस तरह से आप YouTube पे कोई भी गैजेट के बारे में सर्च मार सकते हैं और क्रिएटिव कॉमन्स कैटेगरी की जो भी वीडियोस हैं वो यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं और फिर उन्हें अपने कंटेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं, उनसे वीडियोस बना सकते हैं एंड then आप अ, उनके लिंक शेयर कर सकते हैं। लिंक किस तरह से शेयर करना है वो आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। लॉन्ग वीडियो में किस तरह से लिंक शेयर करना है, शॉर्ट वीडियोज़ में किस तरह से लिंक शेयर करना है, ये मैं आगे आने वाली वीडियोज़ में आपको बताऊंगी। तो stay tuned to my channel. फिर से मैं आपको बता देना चाहूँगी कि इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप डायरेक्टली वीडियोज़ को उठा के यूज़ मत कीजिए। अ, जो नेक्स्ट मेथड भी मैं बताऊंगी उसमें भी यही मैं बोलूँगी कि डायरेक्टली यूज़ नहीं करना है, उसमें अपने कुछ चेंजेस करने हैं, वॉइस ओवर करनी है, कोई ना कोई चेंजेस करने हैं और फिर आप वीडियोस को यूज़ कीजिए, then you are good to go और आप इन वीडियो को आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं थर्ड मेथड की तरफ। और इस थर्ड मेथड में भी आपको कुछ भी अ, खरीदने की ज़रूरत नहीं है। वीडियोस जो हैं हम किसी और प्लेटफॉर्म से उठाएंगे और हम अपने YouTube कंटेंट के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मेथड नंबर थ्री है download videos from Amazon. जी हाँ, आपने सही सुना, you can directly download videos from Amazon itself. अगर कोई वीडियो क्रिएटिव कॉमन्स कैटेगरी की YouTube पर आपको नहीं मिल रही है किसी भी प्रोडक्ट की, तो आप उसको Amazon से भी डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। तो Amazon से प्रोडक्ट वीडियोस डाउनलोड करने के लिए आपको आ जाना है Amazon की वेबसाइट पर। यहाँ पे मैं आपको प्रोडक्ट वीडियोस के सोर्सेज के बारे में बता रही हूँ, यहाँ पे मैं आपको डाउनलोड करना नहीं बताऊंगी। अगर आप प्रोडक्ट खरीद के वीडियोस नहीं बना सकते हैं तो कौन-कौन से सोर्सेज हैं जहाँ आपको रेडीमेड प्रोडक्ट वीडियोस मिल सकती हैं और किस तरह से Copyright-free आप उसको यूज़ कर सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में बेसिकली बता रही हूँ। तो Amazon की वेबसाइट पर आके हमें सर्च कर लेना है इलेक्ट्रिक आइसक्रीम मेकर। ये मैंने सर्च कर रखा था इसलिए यहाँ पे आया है इलेक्ट्रिक आइसक्रीम मेकर, क्योंकि गर्मियाँ हैं तो हम इस पे भी
प्रोडक्ट वीडियो अपनी Amazon Affiliate Marketing के लिए बना सकते हैं।
यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं कस्टमर रिव्यूज, यहाँ पे आपको सेक्शन मिल जाएगा customer reviews four star and up, तो हम इसको चूज कर लेते हैं ताकि अच्छे प्रोडक्ट्स आए हमारे पास।
तो यहाँ पर हमारे पास फोर स्टार एंड अप वाले प्रोडक्ट्स की लिस्ट आ चुकी है। ये लिस्ट आने के बाद आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको वो प्रोडक्ट्स ढूंढने पड़ेंगे जिन पे वीडियोस दी हुई है। सपोज मैं इस प्रोडक्ट को क्लिक करती हूँ और यहाँ पे तो नीचे की साइड ये वीडियो दी हुई है। इस वीडियो में अगर आप देखेंगे तो मेनली
इस लेडी का फेस दिख रहा है और कुछ फोटोग्राफ्स दिख रहे हैं। तो मैं ये कहूँगी कि ऐसी वीडियोस को अवॉइड करें क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है और ना ही अच्छे से प्रोडक्ट नज़र आ रहा है। इसमें सिर्फ ये लेडी दिख रही है और, और प्रोडक्ट के नाम पे सिर्फ फोटोग्राफ्स ही दिख रहे हैं। तो चलिए अब सर्च करते हैं किसी और प्रोडक्ट को। यहाँ पे मैं इस प्रोडक्ट पे क्लिक करती हूँ। ओपन होने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ नीचे बहुत सारे फोटोग्राफ्स एंड वीडियो दी हुई है। ये वीडियो मुझे काफ़ी ठीक लग रही है तो इस वीडियो पे क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो प्रोडक्ट के बारे में ही दिखा रखा है, या किसी और का फेस नहीं है, कुछ फोटोग्राफ्स नहीं है, पूरा प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन ही है,
सारा कुछ प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन, फंक्शनिंग और ये सब कुछ बहुत अच्छे से बताया हुआ है।
तो ये वीडियो मुझे काफ़ी ठीक लग रही है, इस वीडियो को हम ले सकते हैं। तो आप इस तरह के प्रोडक्ट वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हैं।
ये प्रोडक्ट वीडियो डाउनलोड कैसे करनी है ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पर बताया हुआ है, how to download Amazon product videos. इस पे सारी पूरी वीडियो बनी हुई है। अगर इस वीडियो का लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। यहाँ पे आप सीख सकते हैं कि किस तरह से Amazon प्रोडक्ट वीडियोस को डाउनलोड करना है। तो आप उस पर्टिकुलर वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, थोड़ा सा उस वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं, अपने हिसाब से एडिट करना है आपको वीडियो को। उसमें आप वॉइस ओवर दे सकते हैं, उसमें फिल्टर्स लगा सकते हैं ताकि वो वीडियो थोड़ी सी अलग लगे और फिर आप उस वीडियो को यूज कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि क्या हम Amazon से directly product videos and photos को यूज कर सकते हैं। हाँ, यूज कर सकते हैं, but in that case you have to edit videos yourself. कुछ तो आपको अपना डालना पड़ेगा, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, या तो वॉइस ओवर दे दीजिए, क्रॉप कर दीजिए, कोई भी लोगो आ रहा है तो उसे हटा दीजिए, थोड़ा सा कलर फिल्टर चेंज कर दीजिए and then it's good to go. मुझे नहीं लगता कि किसी भी कंपनी का अगर फ्री में प्रमोशन हो रहा है तो उसे कोई प्रॉब्लम होगी तो कोई Copyright क्लेम आना चाहिए। uh, वैसे तो नहीं आता है, तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं एंड मोस्टली देखा गया है कि इस तरह से कोई Copyright क्लेम भी नहीं आता है। और Amazon पे यही है कि थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, आप सिंगल सिंगल प्रोडक्ट के लिंक्स को ओपन करके देखना पड़ेगी कहाँ वीडियोज अवेलेबल है, कहाँ वीडियोज अवेलेबल नहीं है। तो जिनमें वीडियोज इस तरह की अवेलेबल है आप उन्हीं को लीजिए। जिन भी वीडियोस में Amazon का लोगो आता है या Amazon you know बहुत सारे प्रोडक्ट वीडियोस खुद से बनाता है, जिसका एग्जांपल मैं आपको अगर मिलता है तो बता देती हूँ। तो Amazon पे कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं कि वहाँ पे Amazon खुद अपनी तरफ से वीडियोस बना के डालता है। फॉर एग्जांपल, ये एग्जांपल में मैं आपको बता देती हूँ, जैसे ये वाला प्रोडक्ट है, ये एक सीसीटीवी कैमरा है जिसकी अगर हम वीडियो देखेंगे तो देखिए कुछ इस तरह की वीडियो है जहाँ पे आपको Amazon डॉट इन का लोगो भी दिख रहा है और इस टाइप की इस टाइप की वीडियो आपको ये दिखाई दे रही है। इस टाइप की वीडियोस को अवॉइड करें, इस टाइप की वीडियोस आप डाउनलोड ना करें तो ज्यादा अच्छा होगा। सो I hope कि आपको समझ आया होगा कि किस तरह से वीडियोस को सर्च मारना है Amazon पे और कौन सी वीडियोस को डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे एक और बोनस तरीका मैं आपको बताना चाहूंगी, जिस भी प्रोडक्ट की Affiliate Marketing आप करना चाहते हैं, सपोज वो आपको YouTube पे भी उस प्रोडक्ट की वीडियो नहीं मिल रही है या Amazon पे भी उस प्रोडक्ट की वीडियो नहीं मिल रही है, तो आप उस प्रोडक्ट की जो कंपनी है उसकी वेबसाइट को सर्च कीजिए, वहां पे आपको प्रोडक्ट वीडियोस मिल सकती हैं। तो वहां से भी आप डाउनलोड करके और उनको अपने YouTube चैनल पे यूज कर सकते हैं। बट वही है कि आपको थोड़ी सी Editing करनी पड़ेगी।
इन प्रोडक्ट वीडियोस को अपने चैनल पे यूज़ करने के लिए, ताकि कोई Copyright क्लेम ना आए। और मुझे नहीं लगता कि किसी भी कंपनी की अगर फ्री में मार्केटिंग हो रही है तो उसे कोई प्रॉब्लम होगी। तो आप इस तरह से भी प्रोडक्ट वीडियोस डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं।
तो किसी भी मेथड से आप वीडियोस डाउनलोड करें, बट आपको वीडियो Editing तो करनी ही है। और एडिशनली आप ये CONTENT DISCLAIMER डाल सकते हैं और अपना ईमेल आईडी भी प्रोवाइड कर सकते हैं, ताकि किसी भी कंटेंट क्रिएटर को अगर आपके कंटेंट से कोई प्रॉब्लम है तो आपको डायरेक्टली रीच कर सकता है और आप अकॉर्डिंगली एक्शन ले सकते हैं। ये CONTENT DISCLAIMER की एग्जैक्ट लैंग्वेज में डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगी, अगर आप चाहें तो वहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। तो चलिए अभी एक एग्जांपल मैं बताती हूँ कि किस तरह से मैंने डाउनलोडेड वीडियोस को एडिट किया है अपने चैनल पे, क्या क्या चेंजेस उसमें किए हैं। ये एग्जांपल देख के शायद आपको थोड़ी हेल्प हो जाए कि किस तरह के चेंजेस आपको भी करने चाहिए।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो दो वीडियोस हैं ये मैंने Amazon से ही प्रोडक्ट वीडियोस को डाउनलोड करके बनाया था और आज तक इन पे कोई Copyright क्लेम भी नहीं आया है। इस वीडियो को मैं ओपन करके बताती हूँ कि किस टाइप की Editing मैंने की थी। अगर आपकी Editing अच्छी है तो आप इसे और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इस प्रोडक्ट का नाम दे दिया था, यहाँ पे इसका ब्रांड दिख रहा है बट उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट का नेम दे दिया था और अगर आप देखेंगे आगे, ये देखिए कितनी अच्छी तरह फंक्शनिंग दिखाई गई है। तो इसको मैंने सब कुछ रखा है। यहाँ पे कुछ इसके इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए थे, तो इंस्ट्रक्शन तो कोई भी लिख सकता है, तो हमने इंस्ट्रक्शंस रहने दिए हैं। तो इस तरह से थोड़ी सी Editing की है, यहाँ से आसपास से जो भी लोगो थे मैंने हटा दिए, थोड़े से कलर फिल्टर्स लगा दिए हैं और यहाँ पे मैंने अपना वॉइस ओवर दे दिया था। तो इस तरह से मेरी यह वीडियो तैयार हो गई थी। इसमें ऑलमोस्ट मैंने इलेवन वीडियोज़ सारी की सारी Amazon से डाउनलोड की थी और इलेवन प्रोडक्ट की ये कंपाइलेशन वीडियो बनाई थी।
तो इस तरह से आप भी वीडियोस डाउनलोड करके अपनी वीडियो क्रिएट कर सकते हैं जिस भी प्रोडक्ट की आप Affiliate Marketing करना चाहते हैं।
एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहाँ बताना चाहती हूँ कि जब भी आप YouTube से Amazon Affiliate Marketing करने की सोच रहे हैं या स्टार्ट करने की सोच रहे हैं या फिर किसी और मीडियम से भी, सोशल मीडिया से भी Amazon Affiliate Marketing start करने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले अपना जो चैनल है या फिर ब्लॉग है या फिर जिस भी सोशल मीडिया से आप Affiliate Marketing start करने की सोच रहे हैं, उस सोशल मीडिया को थोड़ा स्ट्रॉन्ग कीजिए, उसको ग्रो कीजिए, कंसिस्टेंसी बनाए रखिए। आप हमेशा वीडियोस डाउनलोड कीजिए ताकि आपके फॉलोअर्स बढ़ें, आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ें। उसके बाद आपको Affiliate Marketing में सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। ये इसलिए मैं बता रही हूँ क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो हुआ यूँ कि मेरी थ्री सेल्स भी जनरेट हो चुकी थी, उसके बाद भी मेरा Amazon अकाउंट सस्पेंड हो गया था क्योंकि मेरे sufficient number of subscribers YouTube channel पर नहीं थे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि even if you generate three sales in given time period, तो भी आपके नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स या नंबर ऑफ फॉलोअर्स या जो विजिटर्स होते हैं वो आ, वो सफिशिएंट नंबर होना चाहिए पर्टिकुलर नंबर तो नहीं पता मुझे Amazon की तरफ से क्या डिसाइडेड है, पर होना चाहिए, अदरवाइज आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा। और यहाँ आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा कि अगर आपका अकाउंट सस्पेंड भी हो जाता है तो आपको फिर से, क्योंकि पहली बार में तो मुझे नहीं लगता कि किसी का भी अकाउंट क्वालिफाई करता होगा Amazon Affiliate Marketing के लिए। अगर नहीं करता है तो कीप पेशेंस, आप उसको ट्राई करती रहिए, फिर से अकाउंट बनाइए, फिर से अपनी वीडियोस में लिंक डालिए। लिंक किस तरह से डालने हैं और किस टाइप की वीडियोस बनानी है वो मैं अपने नेक्स्ट टू वीडियोस में बताने वाली हूँ। तो keep watching my channel, keep watching the videos on my channel. और अगर आपने SUBSCRIBE नहीं कर रखा है मेरे चैनल को तो do subscribe to my channel and hit the notification bell icon so that you don't miss any information. Hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर भी इस वीडियो में मिले होंगे। अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी मिली है तो please like and share this video. Thank you so much and see you in the next video.